अगर आप Bank of Baroda के कस्टमर हैं तो आप देखते होंगे कि हर महीने Bank of Baroda की तरफ से आपको इस प्रकार का एक मेल आता होगा जिसमें आपके बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट दिया रहता है। और नीचे आओगे तो इसमें एक पीडीएफ भी मिलती है, लेकिन जैसे ही हम इस पीडीएफ पे क्लिक करते हैं तो इस पीडीएफ में एक password लगा होता है और ये password खुलता नहीं है, बड़ी आसानी से नहीं खुल पाता है। जिनको पता है वही इसको खोल पाते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम इस पीडीएफ का password क्या है ये पता करेंगे और ये हर यूजर का अलग-अलग होता है। ऐसा नहीं है कि मैं बता दूं आपको कि ये password खोल लो, ये आपके हिसाब से अलग-अलग हो। इसमें कुछ नाम के अक्षर होते हैं, कुछ आपकी डेट ऑफ बर्थ के अक्षर होते हैं, तभी password आपका खुलता है। तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप Bank of Baroda का पीडीएफ का password बड़ी आसान तरीके से अपना खोल सकते हो। चलिए सारी जानकारी को समझते हैं बिल्कुल डिटेल्स में। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर कर देना। आजकल आप Bank of Baroda में अगर ऑनलाइन स्टेटमेंट मंगाते हो तो वो आपकी मेल आईडी पर ही आता है, और जब यहाँ पर कोई व्यक्ति को इमरजेंसी में स्टेटमेंट चाहिए होता है तो पीडीएफ नहीं खुलती है, तो बहुत बड़ी यहाँ पर समस्या बन जाती है। तो अगर आप भी इस चीज़ से परेशान हैं तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहेगा। चलिए हम बात करते हैं इस password को open करने की। तो सिंपल सा आपको क्या करना है, अपना जो मेल है उसको open कर लेना है और आपको इस प्रकार से यहाँ पर आपका स्टेटमेंट दिख जाएगा। अगर नहीं दिखता है किसी मंथ का स्टेटमेंट तो सिंपल सा अपना Bank of Baroda से रजिस्टर्ड मेल आईडी open करेंगे। इसके बाद सर्च वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे और यहाँ पर कुछ नहीं, आप सिंपल सा Bank of Baroda लिख देंगे। जैसे आप इतना लिखेंगे तो आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार से जो है स्टेटमेंट आ जाएगा। इस पर क्लिक करेंगे और इसी के नीचे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। इसी पीडीएफ में आपका स्टेटमेंट रहेगा। अब आपको इस स्टेटमेंट में जो password है उसको पता करना है। तो सिंपल सा आपके पास दो चीज़ें होनी चाहिए। नंबर एक, आपको अपना जो नाम है बैंक में आपने नाम देके रखा है वो नाम पता होना चाहिए और आपकी डेट ऑफ बर्थ आपको पता होनी चाहिए, और ये सारी चीज़ें आपके आधार कार्ड पे आपको मिल जाएगी। अब हो सकता है कि कुछ लोगों की डबल नाम हो, जैसे आपका बैंक में कुछ और नाम है, रियल नाम है, और आपके घर परिवार के लोग या गांव के लोग कुछ आपको और नाम से बुलाते हो, तो जो नाम आपका बैंक में है ना वो नाम आपको देख लेना है। तो इस password में बेसिकली क्या होता है, आपके नाम के पहले चार अक्षर होते हैं और आपकी डेट ऑफ बर्थ का दिन और महीना होता है। इसका जो एग्जाम्पल है यहीं पर दिया होता है, देखिए इस प्रकार से ऊपर, जैसे यहाँ पर अगर किसी का नाम रवि प्रकाश है और उनकी डेट ऑफ बर्थ है सात दो उन्नीस सौ सत्तर, तो उनका password क्या रहेगा, यहाँ पर दिया हुआ है Ravi zero seven zero two. इस प्रकार से यहाँ पर इसका password रहेगा। एक आपको उदाहरण और देता हूं, जैसे मान लो किसी व्यक्ति का नाम मुकेश कुमार है और उसका डेट ऑफ बर्थ है दो छः उन्नीस सौ छियानवे, तो क्या करेंगे हम, पहले एम लिखेंगे, यू लिखेंगे, के लिखेंगे और ई लिखेंगे, इतना लिखना है बस। और ये सारे अक्षर आपके स्मॉल यानी कि छोटे अक्षर होने चाहिए। इसके बाद हमको अपनी डेट ऑफ बर्थ का दिन और मंथ लिखना है, तो यहाँ पर सिंपल सा जीरो टू और जीरो छः, ये यहाँ पर password बन जाएगा। अब आपको देख लेना है आपका नाम क्या है और आपके नाम के हिसाब से आपका password क्या बन रहा है। जो भी आपका नाम है, सरनेम से मतलब नहीं है, जो आपका फर्स्ट नेम है उस फर्स्ट नेम में से पहले आपको चार अंक निकाल लेने हैं अपने और उनको छोटे अक्षर में लिख देना है और इसके बाद आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ का दिन और मंथ लिख देना है। अगर आप अपना नाम से और आपकी डेट ऑफ बर्थ से password नहीं बना पा रहे हैं, कंफ्यूजन में हैं, तो आपके पास एक ऑप्शन और होता है। उसके लिए क्या करना है, सिंपल सा आपको अगर अपनी कस्टमर आईडी पता है ना, तो आप अपनी कस्टमर आईडी से भी अपने Bank of Baroda के स्टेटमेंट का password खोल सकते हैं। तो अगर आप अपनी इस पीडीएफ को ओपन करके और यहाँ पर अपनी कस्टमर आईडी भी डालते हैं तो भी आपका जो यहाँ पर पीडीएफ है ये ओपन हो जाएगा। अब कस्टमर आईडी आपके जो पासबुक है उस पर भी आपको मिल सकती है। अब जैसे कि यहाँ पर मैंने अपना password डाल दिया है, अब जैसे मैं ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा तो हमारा जो स्टेटमेंट का पीडीएफ है ये ओपन हो जाएगा। लेकिन जब तक हम password नहीं डालेंगे तब तक हमारा स्टेटमेंट का पीडीएफ ओपन नहीं होगा। अब इस पीडीएफ में अगर आप देखेंगे तो आपकी बहुत सारी जानकारी रहती है, आपकी कस्टमर आईडी मिल जाएगी। अब कई लोग क्या है, कस्टमर आईडी को भटकते रहते हैं इधर उधर, कस्टमर आईडी नहीं मिल रही है, नेट banking चालू करना है, तो कस्टमर आईडी आपको देखिए यहाँ पर मिल जाएगी आपकी। इसमें आपका अकाउंट नंबर भी रहेगा, अगर आपका अकाउंट नंबर पता करना है आपको तो अकाउंट नंबर आपको मिल जाएगा यहाँ पर। नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको आपके सारे ट्रांजैक्शन दिख जाएंगे, आपने कहाँ पर कौन सा लेन देन किया है, कितना रुपया आपके अकाउंट में आया है, कितना कब गया है, किस तारीख को गया है और कहाँ पर आपने वो पेमेंट किया है। साथ में जो आपका अकाउंट में बैलेंस होगा वो भी आपको बता दिया जाएगा कि आपका उस समय क्लोजिंग बैलेंस कितना था। इसके अलावा यहाँ पर आपका MIRC code है वो भी मिल जाएगा आपको, IFSC code भी आपको मिल जाएगा, आपकी ब्रांच का पूरा एड्रेस आपको दिखेगा। इस प्रकार सारी जानकारी आपको इस पीडीएफ के अंदर देखने को मिल जाएगी। स्टेटमेंट हमारे लिए बहुत सारी जगहों पर लगता है। आजकल आप क्रेडिट कार्ड अप्लाई करिएगा, वहाँ पर भी आपसे हो सकता है स्टेटमेंट मांग लिया जाए, या आप कहीं से लोन लेने जाते हैं तो वहाँ पर भी आपसे बैंक या फिर कोई कंपनी आपसे तीन महीने का, छः महीने का स्टेटमेंट मांग सकती है। तो बहुत बड़ी समस्या आती है स्टेटमेंट ओपन करने में। क्या होता है कि जब हम पीडीएफ में स्टेटमेंट अपलोड करते हैं कहीं पर तो वहाँ पर ही password हमको डालना पड़ता है, तो आपको यही वाला अपना password डाल देना है जो बताया हमने आपको। तो इस प्रकार से आप अपना Bank of Baroda का स्टेटमेंट का जो password है वो बना सकते हैं और अपनी पीडीएफ को खोल सकते हैं। अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई हो, वीडियो को लाइक कर देना। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।